गुड मॉर्णिंग सिच्छक अभी हर्थियों आप सभी के लिए बहुत बरी नियूज निकल कर आ रही है जैसा कि आप देख सकते हैं कि आप सभी के लिए बहुत बरी बहाली यहां पर आ चुकी है बिहार में एक लाग सिच्छकों के रिखतिया अगले महीने आएगी एक लाग सिच्छक के रिखतिया अगले महीने फिर से आ रही है अब चलिए इसको अगरम डिटेलें पड़े तो दखिए क्या लिखा गया है चटी से बारवी कच्छा के सिच्छकों के करीब एक लाग पदो पर निउक्ती के लिए अप्टूबर में बिहार लोग से बायोग बीपेज सिविग्यापन निकालेगा इस बहाली के लिए अविदन करने वाले अभी हर्थियों की परिच्छा नवंबर में ली जाएगी मंगल भरको आयोग और सिच्छा इभा के पताधिकारीयों की हुई बैटक में नई सिच्छक निउक्ती और वर्तमान में चल रही बाहली प्रकिरिया को लेकर विभिन मुद्दों पर विचाल भिमश हुआ मिली जनकारी के अनुसार कच्छा 6-8 के सिच्छकों के 52,000 पदों पर बहाली का विज्यापन निकलेगा वहीं कच्छा 9-10 और 11-12 के सिच्छकों के पद का आकलन वर्तमान निउक्ती पूरी होने के बात किया जाएगा विभाग के पद धिकारी अनुमान लगाते हैं कि 9-12 तक हैं 50,000 पद हो सकते हैं इस तरह करीब 1,000,000 नए पदों पर निउक्ती का विज्यापन निकलेगा आयोग ने विभाग से कहा है कि कच्छा 6-8 का सिलेबस उपलब्द करा दे ताकि उसके अनुरूप प्रस्ण पत्र तयार करने की दिसा में काम किया जा सके मालूम हो कि वर्तमान में 1,70,461 पदों पर चल रही निक्ती परिकिरिया में कच्छा 6-8 का सिलेबस के पदों को सामिल नहीं किया गया है बैठक में BPSC अध्यक्ष अतूल परसाथ सर सिच्छा इभा के अपर मुख्या सशिव के के पाठक सर माध्यमिक सिच्छा निदेशक कनिया सर श्रीवास्तव प्रात्मिक सिच्छा निदेशक पंकरश कुमार सर आयोग के सश्चीव रही भूशन मौजूद थे तो इन लोग स्राथ ये सब डिशिजन लिया गया और अहां बहुत जल्दे यहां पर आपको अगले महीं नहीं देखने को मिलने वाली डिवर्टिसमेंट नवंबर में BPSC परिच्छा उजित करेगा नवंबर में परिच्छा भी अपकी हो जाएगी आयोगा सिच्छा इपा की बैठक में हुआ बेमर्श तो जैसे मैं आपको बताया और ग्यादे की करिका गया बावन हजार पद हैं च्छोज यार कच्छा के लिए और पच्छा जार पद हो सकते हैं नौ से बारात तक के लिए तो वह एक्जाम हो जायागा भी रिजल्ट प आप धन्यवाद